Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे कल के सेशन में nifty एंड banknifty क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। उसके पहले हम लोग टेलीग्राम चैनल के मैसेजेस देख लेते हैं। टेलीग्राम चैनल में आज मॉर्निंग में मैंने टाटा power बाय दिया था, इसमें थोड़ा बहुत इंट्राडे में प्रॉफिट आया। 18,400 का Call बाय दिया था, इसमें भी थोड़ा बहुत इंट्राडे में प्रॉफिट आया, हंड्रेड रुपीज में बाय दिया था। इंडस टावर बाय दिया था, इसमें भी थोड़ा बहुत इंट्राडे में प्रॉफिट आया। इसके अलावा हमारा जो प्राइवेट ग्रुप है उसमें भेल बाय दिया था 71 में, इसने हाई बनाया 74 का। भारती एयरटेल और इंडस टावर बीटीएसटी ट्रेड ओपन है और एसीसी फ्यूचर बाय ट्रेड भी दिया हुआ है, ये भी हमारा बीटीएसटी ट्रेड ओपन है। अब डिस्कस करते हैं कल के सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो ये nifty का डेली चार्ट है और मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर ये लो ब्रेक होता है तो और एक फॉल हमें देखने मिल सकता है और एक रेड कैंडल हमें देखने मिल सकता है। बट अगर आप ओवरऑल रैली का रिट्रेसमेंट निकालो, यहाँ से रैली स्टार्ट हुआ था, यहाँ से मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ किया, ऑलमोस्ट 38% रिट्रेसमेंट हुआ है अभी तक। सो 18,170 के आसपास 38% रिट्रेसमेंट कंप्लीट होता है और आज का लो बना है 18,200 के आसपास। तो 18,200 बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया भी था 18,200 से लेके 18,300 ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है nifty के लिए। अगर ये 100 पॉइंट के रेंज में आता है तो हम लोग nifty में बाइंग पोजीशंस बनाने पे ज्यादा फोकस करेंगे। कल के सेशन में 18,320 के लेवल पे ध्यान देना। अगर 18,320 के ऊपर 15 मिनट के चार्ट पे ग्रीन कैंडल क्लोज होता है तो वापस nifty अप ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। फिर हमें 18,600, 18,700 तक के टारगेट्स भी देखने मिल सकते हैं। तो 18,320 के ऊपर अगर स्पॉट लेवल में nifty जाता है तो आप nifty में बाइंग पोजीशंस बना सकते हो। ये nifty का 15 मिनट का चार्ट है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा क्लियरली हायर लोज बनाते जा रहा है nifty और यहाँ पर भी इसने ऑलमोस्ट एक हायर लो बना दिया है। यहाँ से एक ट्रेंड लाइन आता है और मुझे लगता है कल अगर गैप अप ओपनिंग होता है या 18,300 के ऊपर ओपनिंग होता है तो इमीडिएटली फर्स्ट कैंडल में यह ट्रेंड लाइन ब्रेक कर सकता है और फिर वापस अप ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। तो 18,300, 18,320 ये स्पॉट लेवल में ध्यान देना, अगर ये लेवल क्रॉस होता है तो आप nifty में बाइंग पोजीशंस बना सकते हो। ये banknifty का डेली चार्ट है। banknifty कंपेयर टू nifty काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है। अगर आप देखो banknifty आज 22 पॉइंट ही माइनस था, जबकि nifty 150 पॉइंट माइनस था और banknifty ने डोजी कैंडल बनाया है। banknifty ने बड़ा रेड कैंडल नहीं बनाया जैसे nifty ने बनाया है। तो banknifty ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है कंपेयर टू nifty. और पॉजिटिव बात यह है कि banknifty ने 39,500 के ऊपर ही क्लोजिंग दिया है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव साइन है। कल के सेशन में banknifty में भी आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए। 39,300 के नीचे का स्टॉप लॉस मेंटेन रखना। ऊपर में 39,800 पहला टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 40,000 के ऊपर निकलता है तो एक मेजर ब्रेकआउट पॉसिबल है। फिर पोजिशनली 41,000 तक भी banknifty जा सकता है। ये banknifty का 15 मिनट का चार्ट है। यहाँ पर आपको अच्छा खासा ट्रेंड लाइन दिख रहा होगा। सेलर्स नीचे लाने की कोशिश कर रहे हैं, बट banknifty में काफी ज्यादा स्ट्रेंथ हमें देखने मिल रही है। और अगर कल के सेशन में इस तरीके से ब्रेकआउट देता है तो 40,000 तक banknifty जा सकता है। 40,000 भी क्रॉस करता है तो एक बड़ा अपमूव हमें देखने मिल सकता है banknifty में। तो कल के सेशन में banknifty में भी आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। लाइव Market में लेवल्स में कुछ भी चेंजेस रहा तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूंगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। टेलीग्राम चैनल में आपको ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं और कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में दो से तीन हज़ार रुपये कमा सकते हो। और ये हमारे वेरियस कोर्सेज है, अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.